Hello students, welcome back to my channel. आज मैं आपको DAV class 7 science के CHAPTER 9 Reproduction In Plants का एक्सप्लेनेशन देने वाला हूं। स्टूडेंट्स, इससे पहले मैंने साइंस से बहुत सारे videos अपलोड किए हुए हैं। यदि आपने videos नहीं देखा है तो साइंस का सेपरेट प्लेलिस्ट बना हुआ है, ये आपको मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन पे मिल जाएगा। तो किसी वीडियो के लिए चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन को आप लोग जरूर चेक कर लीजिएगा। ओके, तो चलिए हम लोग आज चैप्टर को शुरू करते हैं। सभी ऑर्गेनिज्म के पास एक लाइफ स्पैन होता है, ठीक है। यदि वो अपना लाइफ स्पैन को पूरा कर लेता है तो उसके बाद वो मर जाता है, ओके, वो डेड हो जाता है। कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है वो हमेशा के लिए ज़िंदा नहीं रह सकता। हालांकि सभी ऑर्गेनिज्म मरने से पहले अपने जैसे ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करने के कैपेबल होते हैं। रिप्रोड्यूस करने का जो एबिलिटी होता है ये सभी ऑर्गेनिज्म में एक कॉमन कैरेक्टरिस्टिक है। ओके, एक ऐसा प्रोसेस जिसके द्वारा लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है अपनी जैसे एक या एक से ज़्यादा ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करते हैं, इसे कहा जाता है रिप्रोडक्शन। जो डिटेल्ड मैकेनिज्म है रिप्रोडक्शन का वो डिफरेंट होता है, ठीक है। डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिज्म में वो डिफरेंट होता है। हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में वो सेम नहीं होता है, किसी में ये है, किसी में उसका अलग टाइप है, ओके। लेकिन ये जो फीचर है रिप्रोडक्शन का ये सभी ऑर्गेनिज्म, सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में होता है। ओके, अब यहाँ पर हम लोगों को ये जानना है कि रिप्रोडक्शन का Plants में कैसा प्रोसेस होता है, कैसे प्लांट जो है वो रिप्रोड्यूस करते हैं। इसको पढ़ने से पहले हम लोगों को पढ़ना होगा parts of a flowering plant, flowering part के Plants के पार्ट कैसे होते हैं। तो रूट्स, स्टेम्स और लीफ, इन्हें कहा जाता है वेजिटेटिव पार्ट्स ऑफ प्लांट, ठीक है। फ्लावर जो है वो प्लांट का रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, okay, reproductive parts of plant. Flowers जो है वो फ्रूट में चेंज होते हैं जिसमें सीड रहता है, ओके। जब सीड जर्मिनेट होते हैं तो वो न्यू Plants को फॉर्म करते हैं। अब types of reproduction in plant, plant में किस टाइप्स के रिप्रोडक्शन होते हैं, कैसे कैसे टाइप्स हैं। जो मेथड्स है रिप्रोडक्शन का Plants में, उसे जनरली टू मेन टाइप्स में ग्रुप किया गया है। पहला एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और दूसरा sexual reproduction. Okay, asexual reproduction, asexual reproduction में क्या होता है कि ऑर्गेनिज्म जो है दूसरे ऑर्गेनिज्म के इन्वायरमेंट के बिना प्रोड्यूस कर पाता है, अपने जैसे सेम इंडिविजुअल को, सेम स्पीसीज को प्रोड्यूस कर पाता है बिना दूसरे इंडिविजुअल के इन्वॉल्वमेंट से। ओके, जो बैक्टीरियल सेल का डिवीजन होता है दो डॉटर सेल्स में, ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एग्जाम्पल है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है ये सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म में ही लिमिटेड होता है। ज़्यादातर Plants के पास एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने का एबिलिटी होता है। कैसे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन टेक प्लेस करता है, कैसे होता है डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में, उसके बारे में हम लोग जानते हैं। बडिंग, कुछ ऑर्गेनिज्म जैसे कि यीस्ट, वो जो है बडिंग के थ्रू एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है।
हम लोग ये जानते हैं कि जो यीस्ट है ये एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, तो एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने के लिए उसमें एक आउटग्रोथ होता है जिसे बड कहा जाता है। जो न्यूक्लियस होता है यीस्ट के सेल में वो दो डाउटर न्यूक्लियर में डिवाइड हो जाता है। इनमें से एक न्यूक्लियर जो है ये पेरेंट सेल में जाता है और दूसरा जो है ये बड में मूव कर जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर फिगर, फिगर से भी समझ सकते हैं, फॉर्मेशन हुआ बड का, उसके बाद न्यूक्लियस का डिवीजन भी हो गया है। ओके, जो बड है वो ग्रो करता है धीरे धीरे, उसके बाद वो जो मेन सेल था, जो पेरेंट सेल था, उसे वो डिटैच हो जाता है, अलग हो जाता है। कभी कभी क्या होता है, बड जो है ये फर्स्ट बर्ड के बाद दूसरा बर्ड तुरंत बन जाता है, फिर ये चेन बन जाता है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ऐसा ऐसा बर्ड वहाँ पर प्रोड्यूस होता होते जाता है, फॉर्म होते जाता है। ये जो फॉर्मेशन है, ये जो प्रोसेस है, ये नंबर ऑफ ईच सेल के प्रोडक्शन में रिजल्ट करता है एक शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में। तो ये जो बडिंग प्रोसेस है ये बहुत ही शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में हो जाता है। Activity one, to grow yeast in a beaker. Beaker में यीस्ट को किस प्रकार से ग्रो किया जाता है उस चीज़ को हम लोग जानेंगे। हंड्रेड एम एल लेना है वाटर, हम लोगों को ल्यूक वार्म वाटर लेना, मतलब गुनगुना लेना, हल्का गर्म लेना है। ओके, एक बीकर में लेना है और उसमें हम लोगों को केन शुगर डाल देना है, एक चम्मच केन शुगर डाल देना है और उसके साथ हम लोग को क्या करना है, ड्राई यीस्ट के कुछ ग्रेन्स हम लोगों को डाल देना है। ये आपको बेकरी शॉप में मिल जाएगा या फिर केमिस्ट में मिल जाएगा। ओके, केमिस्ट्री लैब से में ये मिलता है। यीस्ट केक्स ये अवेलेबल होते हैं कुछ बेकरी शॉप्स में, इसे भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। हम लोग उसे ईजिली अच्छे तरीके से मिक्स करना है। अच्छे बीकर का जो माउथ है उसे हम लोगों को एक लीड या फिर एल्युमिनियम फॉयल से कवर कर देना है और 24 आवर्स के लिए हम लोगों उसे अनडिस्ट्रीब्यूटेड रख देना, हम लोगों से कुछ भी काम नहीं करना वहाँ पर, ठीक है। ऐसी जगह रख देना है जहाँ पर कोई भी नहीं जाए या फिर उसे किसी प्रकार का कोई डिस्टर्बेंस ना हो। अब हम लोग देखेंगे कि वहाँ पर सॉल्यूशन में कुछ बबल्स राइज कर रहे हैं, ओके, और उसके सरफेस में फ्रॉथ फॉर्मिंग होता है। अब इस सॉल्यूशन का हम लोगों को एक ड्रॉप लेना है, ठीक है, एक क्लीन ग्लास स्लाइड में। हम लोग मिथिलीन ब्लू को भी यूज़ कर सकते हैं ये सेल को स्टेन करने के लिए। ग्लास कवर स्लिप से हम लोगों को इसे कवर कर देना है। अब ये सेल्स जो है इसे हम लोगों को ग्लास स्लाइड में ऑब्जर्व करना है माइक्रोस्कोप के अंदर बडिंग के डिफरेंट स्टेजेस को देखने के लिए। यही था एक्टिविटी वन। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं फ्रेगमेंटेशन। हम लोग ग्राउंड पॉन्ड्स के नियर में जो भी ग्राउंड होते हैं, ठीक है, या फिर दूसरे वाटर बॉडीज़ में स्टैगनेंट वाटर में जहाँ पर वाटर स्थिर रहता है, ठीक है, जमा हुआ रहता है, वहाँ पर आप लोग एक स्लिमी ग्रेट ग्रीन पैचेस को ऑब्जर्व किए होंगे, ठीक है। यदि आप उसमें लिफ्ट करना चाहेंगे एक स्टिक से तो वहाँ पर आप ग्रीन थ्रेड देखेंगे, ग्रीन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर देखेंगे, एक long green thread like structure देखेंगे। ये है एल्गे। ऐसा ही एक एल्गे है स्पाइरोगारिया। ये फ्रेगमेंटेशन प्रोसेस के थ्रू एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है। एक स्पाइरोगारिया फिलामेंट जो है ये दो या दो से ज़्यादा फ्रेगमेंट्स में ब्रेकअप हो जाता है। ये जो सब जो फ्रेगमेंट्स जो कि ब्रेकअप होने के बाद फॉर्म हुए हैं, ये ग्रो होते हैं, बड़े होते हैं, फिर डेवलप होते हैं न्यू इंडिविजुअल में। जैसे जैसे ये प्रोसेस कंटिन्यू होता है, जो पूरा पॉन्ड जो है ये ग्रीन स्कम से कवर हो जाता है। यहाँ पर आप देखिए फ्रेगमेंटेशन प्रोसेस इन स्पायरोगारिया, यहाँ आप डायग्राम के थ्रू इस चीज़ को देख सकते हैं कि देखिए ये पूरा था, उसके बाद ये दो में डिवाइड हो गया, नया नया इंडिविजुअल बन गया, फिर ये भी डिवाइड करेगा, फिर ये पूरा पॉन्ड जो है ये ग्रीन स्कम से कवर हो जाएगा। अब स्पोर फॉर्मेशन, आपने बासी ब्रेड में या फिर बासी रोटी में, कुछ दूसरे स्पॉइल्ड फूड में एक कॉटनी ग्रोथ देखा होगा, ठीक है। इस कॉटनी ग्रोथ को minute pin head like structure में कन्वर्ट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ठीक है। ब्रेड मूल में कन्वर्ट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इसे कहा जाता है sporangia, okay, singular sporangium, sporangium, okay, क्योंकि उनके पास जो है इनके सरफेस में स्पोर्स होता है। जो स्पोर्स होता है ये थिक वाल्ड होता है, माइक्रोस्कोपिक होता है और एसेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग बॉडीज होता है। ये जो है विंड के द्वारा कैरिड किए जाते हैं और विंड में, एयर में ये जो है फ्लोटिंग, फ्लोट करते रहते हैं। ये तब जर्मिनेट करते हैं जब इनके पास ग्रो करने का एक सुटेबल मीडियम होता है। मॉसेस एंड फर्न्स जो है ये स्पोर्स के प्रोडक्शन से ही प्रोड्यूस करते हैं। ये सब जो है नॉन फ्लावरिंग Plants के एग्जाम्पल्स थे जो कि सीड्स को प्रोड्यूस नहीं करते हैं। अब एक्टिविटी टू, अपने माइक्रो गार्डन को बनाने के लिए एक पीस ऑफ ब्रेड हम लोगों को लेना है और हम लोग उसे मॉइस्चर कर देना है वाटर से। ओके, इसे हम लोग एक ग्लास डिश में रखना है और इसे लीड से कवर कर देना है। इसे एक वार्म और मॉइस्ट प्लेस में हम लोगों को रखना है 48 आवर्स के लिए, दो दिन के लिए, चौबीस। कभी कभी हम लोगों को इस ब्रेड के पीस को देखते रहना है, ऑब्जर्व करते रहना है। हम लोग ये ऑब्जर्व करेंगे कि ब्रेड के ऊपर एक कॉटनी ग्रोथ हो रहा है, ओके, कॉटन टाइप का ग्रोथ होता है। यदि हम लोग इस ब्रेड को कुछ और दिन रखेंगे तो कलर पैचेस डेवलप होंगे, कॉटनी ग्रोथ में कलर पैचेस डेवलप होंगे टाइनी पिन हेड के फॉर्मेशन के कारण। ओके, ये जो टाइनी पिन हेड्स है ये स्पोरेंगाया है जो कि स्पोर्स को कंटेन करते हैं। इस प्रकार से गार्डन में डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्लावर होते हैं, उसी प्रकार के आपके जो आपने जो माइक्रोब गार्डन बनाया है इसमें डिफरेंट वैरायटीज ऑफ फंगी होंगे, कलेक्टिवली इन्हें ब्रेड मूल्स होंगे, ठीक है। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन, इस टाइप के सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है ये हायर Plants में देखे जाते हैं। इस मेथड में क्या होता है कि न्यू प्लांट जो है ये वेजिटेटिव टाइप्स, वेजिटेटिव पार्ट से प्रोड्यूस होते हैं, जैसे कि रूट हो गया, स्टेम हो गया, लीव्स हो गया Plants के। ओके, हम लोगों ने वेजिटेटिव पार्ट के बारे में फर्स्ट पेज में ही पढ़ा था।
ठीक है, इसलिए इसे जो है वेजिटेटिव प्रोपिगेशन भी कहा जाता है। इस मेथड को वेजिटेटिव प्रोपिगेशन इस कारण से कहा जाता है। इस आपने पोटैटो ट्यूबर्स को ऑब्जर्व किया ही होगा, आलू के कंद को ऑब्जर्व किया ही होगा। जो पोटैटोज़ है ये पोटैटो प्लांट के अंडरग्राउंड स्टीम्स के स्वेलन एंड होते हैं, फूले हुए हिस्से होते हैं। ओके, ये स्टार्च के फॉर्म में फूड को स्टोर करते हैं। एक पोटैटो ट्यूबर के पास एक आई लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे कहा जाता है बड्स। हर एक पोटैटो में ऐसा होता है। ये जो बड्स होते हैं, हिंदी में बोले तो ये कलियां होते हैं, और ये जो कलियां होते हैं ये न्यू Plants के फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, न्यू Plants के ग्रोथ के लिए हेल्पफुल होते हैं। ओके, जिन जिंजर, अदरक के और हल्दी के जो मॉडिफाइड स्टेम्स होते हैं ये भी न्यू Plants को प्रोड्यूस कर सकते हैं। Plants में वेजिटेटिव प्रोपिगेशन जैसे कि ओनियन में होता है, ये एक स्पेशल स्ट्रक्चर के थ्रू होता है, स्पेशल स्ट्रक्चर के थ्रू टेक प्लेस करता है जिसे कहा जाता है बल्ब्स। ये Plants में जो कीड़े होते हैं जैसे कि ग्लैडियोलस, कैलोकैसा और भी, ये सब जो है वेजिटेटिव प्रोपिगेशन में हेल्प करते हैं। एक एक कॉर्न में एक short vertical swollen underground stem होता है जो कि एक स्टोरेज ऑर्गन के रूप में सर्व करता है और कुछ Plants के द्वारा इसका यूज़ किया जाता है विंटर में, और कुछ एडवर्स कंडीशंस के दौरान इसका यूज़ किया जाता है, जैसे कि ड्राउट, सूखा पड़ जाता है या फिर बहुत ही ज़्यादा गर्मी होती है तो उस समय इसका यूज़ किया जाता है। कैक्टी सिंगुलर कैक्टस जो है इसे सॉइल में जब उगाया जाता है तो ब्रेकिंग पार्ट, ओल्ड स्टेम के ब्रेकिंग पार्ट से भी इसे मल्टीप्लाई करके सॉइल में ग्रो किया जा सकता है। ओके, हम लोग जो है गार्डन्स में जैसे कि थिक ग्रीन कारपेट में एक ग्रास ग्रोइंग को ऑब्जर्व किए हुए हैं। जो गार्डनर है ये कुछ ग्रास, फ्यू ग्रास Plants को डालता है और थोड़े टाइम में क्या होता है कि जो पूरा गार्डन है ये ग्रीन ग्रास कवर से कवर हो जाता है। ओके, पूरा भर जाता है, फैल जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो ग्रास का जो स्टेम है ये हॉरिजॉन्टली ग्रो करता है और लीव्स को प्रोड्यूस करता है, रूट्स को प्रोड्यूस करता है एक रेगुलर इंटरवल में। कमर्शियली इंपॉर्टेंट Plants को अक्सर एसेक्सुअल मीन्स के द्वारा प्रचारित किया जाता है ताकि वो डिज़ायरेबल ट्रेट्स को मेंटेन करते रहे, सस्टेन करते रहे। ओके, डिज़ायरेबल ट्रेट्स कैसे क्या क्या हो गए, जैसे कि फ्लावर, फ्लावर जिस कलर का आ रहा है वैसा ही रहे। ओके, फ्लावर का कलर जैसा आ रहा है वैसा ही रहे। अगर फ्लेवर, यदि वो फ्रूट देता है तो उसका फ्लेवर वैसा ही रहे, उसका रोग प्रतिरोधक कितना अच्छा है वो वैसा ही रहे, ज़्यादा अच्छा है तो वैसा ही रहे, इसलिए उसे सेक्सुअल मीन्स के द्वारा ही प्रोपिगेट किया जाता है। ओके, कटिंग्स को पेरेंट प्लांट के द्वारा ले लिया जाता है और उसको रूट कर दिया जाता है, निहित कर दिया जाता है।
ये कैसे Plants में होता है? तो ये रोज़ में होता है, गुआवा में होता है। दूसरे आर्टिफिशियल मेथड्स जैसे कि ग्राफ्टिंग, ये मैंगो में किया जाता है, साइट्रस प्लांट में किया जाता है, जैस्मिन में लेयरिंग का काम किया जाता है। ये भी वेजिटेटिव प्रोपिगेशन ऑफ Plants में यूज़ किए जाते हैं। ओके, वेजिटेटिव प्रोपिगेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था। यहाँ पर आप देखिए ग्राफ्टिंग रोज़ का इमेज दिखाया हुआ है, फिर लेयरिंग जैस्मिन, ये देखिए यहाँ पर, और कैक्टस का इमेज यहाँ पर दिखाया हुआ है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था स्टूडेंट्स, मैंने आपको पूरा समझा दिया है। यदि इसके बाद भी आपको वेजिटेटिव प्रोपिगेशन में कोई डाउट रहेगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। और स्टूडेंट्स, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए एजुकेशनल videos को लाता रहता हूँ। चलिए हम नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, vegetative propagation from leaves. We leaves से वेजिटेटिव प्रोपिगेशन कैसे होता है। अभी तो हम लोगों ने स्टेम के बारे में जाना कि स्टेम से वेजिटेटिव प्रोपिगेशन कैसे होता है, हम लोग लीव्स के बारे में जानेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। फेलियम का जो लीव्स होता है, इनके लीफ के नॉचेज में लीफ बड्स होते हैं। ये जो बड्स है ये टाइनी प्लांटलेट्स में डेवलप हो जाते हैं और ये न्यू Plants में ग्रो होते हैं। ये न्यू Plants के ग्रोथ में हेल्प करते हैं। ओके, जब ये प्लांटलेट्स जो है मॉइस्ट सॉइल के कांटेक्ट में आते हैं। Okay, vegetative propagation of from roots, हम लोगों ने स्टेम के वेजिटेटिव प्रोपिगेशन के बारे में पढ़ लिया, ठीक है। लीफ से कैसे वेजिटेटिव प्रोपिगेशन होता है उसके बारे में पढ़ लिया। अब हम लोग पढ़ेंगे कि रूट से कैसे वेजिटेटिव प्रोपिगेशन होता है। कुछ Plants जैसे कि स्वीट पोटैटो हो गया, डहलिया, ये सब जो है अपनी रूट्स को यूज़ करते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए। ट्री चिनार का जो पेड़ होता है ये अपनी रूट से न्यू स्टेम्स को भेजता है। ओके, समय में क्या होगा, जो ट्रीज का जो इंटायर ग्रूव है ये ओरिजिनल ट्री से ही फॉर्म हो सकता है। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन जो होता है इसका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के ऊपर बहुत सारा एडवांटेज है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से बहुत सारे एडवांटेज है। तो ये जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में नहीं है, जो Plants प्रोड्यूस होते हैं इस मेथड से ये ग्रो करने के लिए लेस टाइम लेते हैं। ओके, फ्लावर्स को भी बियर करते हैं, फ्रूट्स को भी बियर करते हैं, वैसे Plants से जो सीड से प्रोड्यूस किए गए थे। ओके, जो Plants होते हैं ये एग्जैक्ट कॉपी होते हैं पेरेंट प्लांट के, और जो कैरेक्टरिस्टिक पेरेंट प्लांट में होता है वैसे ही डिजरेबल कैरेक्टरिस्टिक जो है ये न्यू Plants में होता है। हालांकि ये डिसएडवांटेज भी है, यदि सभी Plants आइडेंटिकल होंगे, यदि एक में भी कोई डिजीज़ होगा तो ये पूरे को इन्फेक्ट कर देगा, सभी को वो डिजीज़ हो सकता है, सभी Plants को वो डिजीज़ हो सकता है। यहाँ पर देखिए स्वीट पोटैटो और डाहलिया ट्यूबर का इमेज दिखाया हुआ है। अब देखते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो इंडिविजुअल्स की आवश्यकता होती है। ओके, जो नॉर्मल ह्यूमन रिप्रोडक्शन है ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक कॉमन एग्जांपल है। फ्लावरिंग प्लांट में हम लोगों ने पढ़ा था कि फ्लावरिंग प्लांट में जो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स होते हैं ये फ्लावर्स में लोकेटेड होते हैं। अब पार्ट्स ऑफ फ्लावर के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। ज़्यादातर फ्लावर्स के पास सेपल्स होता है, पेटल्स होता है, स्टेमेंस होता है और पिस्टल होता है।
सेपल्स है ये ग्रीन लीफ लाइक स्ट्रक्चर को फॉर्म करते हैं। और ये ग्रीन लीफ लाइक स्ट्रक्चर के आउटर मोस्ट होल को फॉर्म फॉर्म करते हैं। बड स्टेज के दौरान ये फ्लावर के इनर पार्ट को प्रोटेक्ट करते हैं। ओके, पेटल्स जो है ये ब्राइटली कलर्ड होते हैं और फ्रेगनेंस को भी प्रोड्यूस करते हैं। पेटल्स इंसेक्ट को अट्रैक्ट करते हैं पॉलिनेशन के लिए। स्टेमन जो है ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, ये एंथर और फिलामेंट को कंसिस्ट करता है। पॉलन ग्रेन्स जो है ये एंथर में प्रोड्यूस होते हैं। पिस्टिल ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है जो कि ओवेरियन ओव्यूल्स को कंसिस्ट करता है। फ्लावर्स या तो पिस्टल को कंटेन करेंगे या तो स्टेमन को कंटेन करेंगे कुछ कुछ प्लांट्स में। ओके, और कभी कभी क्या होता है कि दोनों भी कंटेन होते हैं, दोनों रहते हैं फ्लावर्स में। कुछ प्लांट्स कुछ प्लांट्स के जो फ्लावर्स होते हैं जैसे कि पपाया और कॉर्न, इनके पास पिस्टल होता है या तो स्टेमन होता है। वैसे फ्लावर्स को कहा जाता है यूनिसेक्सुअल फ्लावर। एक यूनिसेक्सुअल फ्लावर एक मेल फ्लावर हो सकता है स्टेमन से और फीमेल फ्लावर हो सकता है पिस्टल से। ओके, ऐसे कुछ प्लांट्स के जो फ्लावर्स होते हैं जैसे कि टोमेटो, ब्रिंजल, मस्टर्ड, इनके पास दोनों स्टेमन भी होता है और पिस्टल भी होता है। सभी फ्लावर्स में होता है, स्टेमन भी होता है और पिस्टल भी होता है। तो वैसे फ्लावर्स को बाइसेक्सुअल फ्लावर्स कहा जाता है। फ्लावरिंग प्लांट्स में जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है ये लाइफ साइकिल को फॉलो करता है, जो कि हमारे इस फिगर में दिया हुआ है। Life cycle of a flowering plant. देखिए सबसे पहले यहाँ पे शुरू होता है सीड जर्मिनेट हुआ, मैं तो यहाँ से बताऊंगा। सीड जर्मिनेट हुआ, प्लांट ग्रो हुआ, उसके बाद फ्लावर हुआ उसमें, ठीक है, प्लांट फूल देता है। उसके बाद जो फूल है ये प्रोड्यूस करता है फ्रूट, फूल जो है फ्रूट में कन्वर्ट होता है। इसके बाद जो प्लांट है ये सीड को रिलीज करता है। उसके बाद क्या होता है, प्लांट जो है ये मर जाता है। जो सीड रिलीज हुआ फिर से उससे सीड जर्मिनेट होता है, ठीक है, फिर प्लांट ग्रो करता है। लाइफ साइकिल जो है प्लांट का ये चलता रहता है। अब हम लोग इस लाइफ साइकिल में जो मेन प्रोसेसेस होते हैं उसके बारे में जानते हैं, ठीक है। पॉलिनेशन जो ट्रांसफ़र होता है पॉलन ग्रेन्स का एंथर से स्टिग्मा में, इस फ्लावर्स में जो ट्रांसफ़र होता है इसे कहा जाता है पॉलिनेशन। पॉलन ग्रेन्स होते हैं ये उसी फ्लावर के एंथर से स्टिग्मा में ट्रांसफ़र होते हैं, इसे कहा जाता है सेल्फ पॉलिनेशन। या तो दूसरे प्लांट में, मतलब उसी टाइप के दूसरे प्लांट में जो फ्लावर्स उसमें ग्रो हो रहे हैं उसी फ्लावर के दूसरे प्लांट में, उसे कहा जाता है क्रॉस पॉलिनेशन। ओके, तो यहाँ पर सेल्फ पॉलिनेशन देखिए, पॉलन ग्रेन यहाँ पर था, ठीक है, पिस्टिल ये पॉलन को सेम फ्लावर के पॉलन को कलेक्ट कर देता है, देखिए यहाँ पर। ओके, पॉलन जो है ये स्टेमन से लूज आता है। उसके बाद यहाँ पर क्रॉस पॉलिनेशन, ये हो गया पॉलन ग्रेन्स। ओके, स्टेमन से जो पॉलेंस होते हैं ये बी में स्टिक हो जाते हैं जब वो फूड को कलेक्ट करने के लिए प्लांट में विजिट करता है। जब वो प्लांट में आता है अपनी फूड को कलेक्ट करने के लिए तो उसमें पॉलन जो है ये स्टिक हो जाते हैं। उसके बाद जो बी है, जो मधुमक्खी बोल सकते हैं, जो मधुमक्खी है ये दूसरे प्लांट में ट्रैवल करता है, दूसरे प्लांट की तरफ जाता है। ओके, उसी टाइप के दूसरे प्लांट में जाता है। जो पॉलन स्टिक हो गया था बी में, मतलब जो मधुमक्खी में जो पॉलन स्टिक हो गया था वो फ्लावर के पिस्टल में चला जाता है दूसरे प्लांट के। ओके, तो ऐसे ही जो पॉलिनेशन है वो होता है, ऐसे ही पॉलिनेशन का प्रोसेस पूरा होता है। तो ये जो प्रोसेस था ये क्रॉस पॉलिनेशन था, और उसी प्लांट के वही उसी प्लांट के पॉलन ग्रेन जब उसी के पिस्टल में चले जाते हैं तो उसे कहा जाता है self pollination. Cross pollination bee के द्वारा किया जाता है और सेल्फ पॉलिनेशन अपने आप हो जाता है। पॉलिनेटर्स इन नेचर, जो पॉलिनेशन का प्रोसेस होता है ये पॉलिनेटर्स के द्वारा किया जाता है। तो पॉलिनेटर्स की आवश्यकता होती है पॉलिनेशन को करने के लिए। पॉलिनेटर्स जो है ये एक ऐसे एजेंट है जो कि कैरी करते हैं और पॉलन ग्रेन को ट्रांसफ़र करते हैं एक एंथर से दूसरे स्टिग्मा में। ओके, विंड हो गया, बीज हो गया, बटरफ्लाइज और भी बहुत सारे इंसेक्ट्स जो है जैसे कि बर्ड्स, रैट्स और बैट्स, ये नेचर के मेन पॉलिनेटर्स है। कुछ एक्वेटिक Plants में क्या होता है कि वाटर जो है ये पॉलिनेशन का एक मेन एजेंट होता है। तो पॉलिनेटर्स के बारे में आप समझ गए। ठीक है, जब आपके पास नेम लिखने आए कि पॉलिनेटर्स कौन कौन है, तो विंड हो गया, बीज हो गया, ठीक है, बटरफ्लाइज, फिर बर्ड्स, रैट्स, बैट्स, और यहाँ पर देखिए हनी बी, यहाँ पर मधुमक्खी की बात कर सकते हैं। देखिए हम फ्लावर के पास आया मधुमक्खी, ठीक है, ये पॉलन को ले रहा है, अपने फूड को कलेक्ट करने आया है, लेकिन इससे कौन स्टिक हो जाएगा, पॉलन स्टिक हो जाएगा। ओके, फिर बटरफ्लाई में देखिए ये भी फ्लावर के पास आया हुआ है, बर्ड देखिए ये फ्लावर के पास आया हुआ है, देखिए बैट ये भी इस फ्लावर के पास आया हुआ है। हमको लगता है, मुझे लग रहा है कि ये धतूरा का प्लांट है। ओके, कांटे कांटे से निकला हुआ था, उसी का ये फूल है। पॉलन ग्रेन्स जो है ये बहुत ही लाइट होते हैं और साइज में माइक्रोस्कोपिक होते हैं। इसी को माइक्रोस्कोप से ही देखा जा सकता है, बहुत ही हल्के होते हैं और माइक्रोस्कोपिक होते हैं साइज में। इसे हम लोग नंगे आंखों से नहीं देख सकते, हम लोग को माइक्रोस्कोप लेना पड़ेगा इसके लिए। ये जो है मेल रिप्रोडक्टिव सेल को कंटेन करते हैं। हर एक पॉलन ग्रेन के पास एक डिस्टिंक्ट डिस्टिंक्टिव आउटर वाल होता है जो कि टफ होता है और डीके के लिए रेसिस्टेंट होता है। जो पैटर्न्स उसके आउटर वाल में प्रेजेंट होते हैं ये डिस्टिंक्टिव होते हैं स्पीसीज ऑफ प्लांट के। ओके, एक स्पीसीज ऑफ प्लांट के डिस्टिंक्टिव होते हैं। अब आपके पास जो फोर इमेजेस दिखाए हुए हैं ये कुछ फ्लावरिंग पार्ट्स के पॉलन ग्रेन्स है। ओके, मैग्नीफाइड इमेज है ये सब।
देखिए ये सब सभी जो है पॉलन ग्रेन्स है फ्लावरिंग प्लांट प्लांट्स के। ओके, तो विंड पॉलिनेटेड फ्लावर्स होते हैं, उनके पास जो एंथर्स होते हैं वो पेटल से हायर लेवल में सिचुएटेड होते हैं, मतलब पेटल से ऊपर सिचुएटेड होते हैं। यहाँ पर आप इस इमेज में भी देख सकते हैं, ये पार्ट्स ऑफ अ फ्लावर है। ओके, यहाँ पर देखिए ये जो एंथर आप देख रहे हैं, ओके, ये है एंथर। ओके, और यहाँ पेटल को देख रहे हैं तो जो एंथर आप देख रहे हैं ये पेटल से ऊपर है। ओके, पेटल तो नीचे है लेकिन एंथर जो है ये ऊपर है। और ये सब जो ये देखिए ये सेपल है। ओके, ये स्टिग्मा है जो बीच में रहता है वो स्टिग्मा होता है, वो उसका जिसके में वो रहता है उसको स्टाइल कहा जाता है। और अंदर में जब देखिएगा पार्ट्स ऑफ फ्लावर तो एक ओवेरी रहता है। ओके, देखिए एंथर्स ऊपर रहते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि जो पॉलन ग्रेन्स हैं वो विंड के द्वारा ब्लोन अप कर दिए जाते हैं, वो दूर चले जाते हैं, मतलब विंड के द्वारा उड़ा लिए जाते हैं। जो इंसेक्ट होते हैं, जो इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर्स होते हैं, ये ब्राइटली कलर्ड होते हैं और उनके पास नेक्टर ग्लैंड्स होता है। ये स्वीट लिक्विड नेक्टर को रिलीज़ करते हैं जो कि इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करता है। तो एक स्वीट लिक्विड, एक मीठा लिक्विड रिलीज़ किया जाता है, ठीक है, जिसे नेक्टर कहा जाता है, जिसके कारण इंसेक्ट जो है वो फ्लावर्स पे अट्रैक्ट होते हैं। अब देखिए विंड पॉलिनेटेड फ्लावर हम इमेज में देख सकते हैं, और इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर। ओके, अब देखते हैं फर्टिलाइजेशन। पॉलन ग्रेन्स जो है वो तब जर्मिनेट होते हैं जब वो फ्लावर के स्टिग्मा में फॉल होते हैं उस सेम स्पीसीज के। एक पॉलन ट्यूब प्रोड्यूस होता है जो कि ओव्यूल में पहुंचता है। ओके, जो मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं जिसे जैमेट्स कहा जाता है, ये फ्यूज़ करते हैं, मिलते हैं। ओके, फ्यूजन प्रोसेस आप आगे क्लास में इस चीज़ को पढ़िएगा। फ्यूज़ करते हैं और जाइगोट को फॉर्म करते हैं। ये जो प्रोसेस हुआ फ्यूज़न का, मेल और फीमेल जैमेट्स के फ्यूज़न का जो प्रोसेस है इसे कहा जाता है फर्टिलाइजेशन। जो जाइगोट है ये ओव्यूल के अंदर डिवाइड करता है, ठीक है, एक बेबी प्लांट को फॉर्म करने के लिए, जिसे कहा जाता है एम्ब्रियो। ओके, तो अभी हम लोग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ रहे थे, तो जो फर्टिलाइजेशन है ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का ही एक पार्ट है। बाकी हम लोगों ने इस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर जितने भी चीज़ें थे, जितने भी टॉपिक्स थे, सभी को डिस्कस कर लिया है। ओके, अब हमारे पास नेक्स्ट आता है fate of the flower after fertilization. Fertilization के बाद क्या होता है कि जो सेपल्स होते हैं, पेटल्स होते हैं और स्टेमेंस होते हैं, ये सूख जाते हैं, स्टिग्मा भी सूख जाता है और नीचे गिर जाते हैं, ठीक है, फॉल ऑफ कर जाते हैं, वो नीचे गिर जाते हैं। बहुत टाइम जब हो जाता है, ठीक है, फर्टिलाइजेशन के बाद सारा प्रोसेस जब ख़त्म हो जाता है रिप्रोडक्शन का, तो वो सूख जाते हैं और नीचे गिर जाते हैं। डेवलपमेंट ऑफ सीड, सीड का डेवलपमेंट, जो ओव्यूल्स थे वो सीड्स को फॉर्म करते हैं। एक सीड के पास कॉटिलेडन्स होते हैं जो कि फूड को स्टोर करता है और फ्यूचर प्लांट को स्टोर करता है, मतलब एम्ब्रियो को स्टोर करता है। ओके, एम्ब्रियो क्या था, जब जाइगोट ओव्यूल के अंदर डिवाइड करते हैं एक बेबी प्लांट को फॉर्म करने के लिए, तो उसे कहा जाता है एम्ब्रियो। और एम्ब्रियो स्टोर कहाँ होता है? तो एम्ब्रियो स्टोर होता है सीड के कॉटिलेडन्स में। ओके, अब देखते हैं development of the fruit. Fruit का डेवलपमेंट कैसे होता है। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होता है कि जो ओवेरी है वो ग्रो करता है और फ्रूट को फॉर्म करता है। ओके, फ्रूट के टॉपिक जो है डेवलपमेंट ऑफ द फ्रूट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, इसे समझना आपके लिए बहुत ही ईजी भी है और बहुत ज़रूरी भी है। ओके, फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होता है कि जो ओवेरी है ये ग्रो करता है और फ्रूट को फॉर्म करता है। जो फ्रूट है ये स्वीट भी हो सकता है, जूसी भी हो सकता है। जैसे कि स्वीट कौन हो गया, मैंगो हो गया, और मैंगो स्वीट भी है, जूसी भी है, उसमें जूस भी होता है। ऑरेंज देखिए वो भी स्वीट होता है, ठीक है, तो खट्टा मीठा टाइप का होता है लेकिन वो भी स्वीट होता है। और वो हार्ड भी हो सकती है, जैसे कि हार्ड और वुडी, जैसे कि आलमंड को आप देख सकते हैं, आलमंड हार्ड है, बहुत ही हार्ड है, वुडी है, लकड़ी टाइप का होता है ना कि बहुत ही हार्ड, बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। ओके, नो, कुछ फ्रूट्स जैसे कि एप्पल हो गया, इन्हें फॉल्स फ्रूट कहा जाता है। एप्पल को फॉल्स फ्रूट इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसका जो जूसी एडिबल होता है, जूसी एडिबल पोर्शन होता है, ठीक है, ये ओवेरी से डेवलप नहीं होता। जैसे कि हम लोगों ने पढ़ा ना कि फ्रूट, फ्रूट जो है ये ओवेरी से डेवलप होते हैं, तो इसका जो जूसी पोर्शन है ये ओवेरी से डेवलप नहीं होता है, लेकिन ये जो है रिसेप्टेकल से डेवलप होता है जो कि फ्लावर के स्टैक के जस्ट अबव, जस्ट ऊपर प्रेजेंट होते हैं। Germination of seed, suitable condition के अंदर क्या होता है, जो सीड है वो जर्मिनेट करता है, सीडलिंग को फॉर्म करता है, जिससे एक न्यू प्लांट जो है ये ग्रो करता है। ओके, तो हम लोगों ने फर्टिलाइजेशन में चार चीज़ पढ़ी, ठीक है। जो फ्लावर का गिरना फर्टिलाइजेशन के बाद सेपल्स, पेटल्स, स्टिग्मा, ये सब जो भी होते हैं, स्टेमेंस सभी गिर जाते हैं, ड्राई ऑफ हो जाते हैं, उसके बाद सभी गिर जाते हैं। ओके, अब उसके बाद सीड का डेवलपमेंट होता है, सीड डेवलप होते हैं, ठीक है। सीड के बाद कॉटिलेंडन्स होते हैं जो कि फूड को स्टोर करता है, फ्यूचर प्लांट को स्टोर करता है, फ्यूचर प्लांट हो गया एम्ब्रियो। फ्रूट का डेवलपमेंट होता है फर्टिलाइजेशन के बाद। फ्रूट जूसी भी हो सकते हैं, स्वीट भी हो सकते हैं, हार्ड भी हो सकते हैं, वुडी भी हो सकते हैं। ओके, तो इसलिए फ्रूट को एक राइपेंड ओवेरी कहा जाता है। अब germination of seed, germination of seed में सुटेबल कंडीशन के अंदर क्या होता है, जो सीड फॉर्म हुआ है वो जर्मिनेट करता है और एक न्यू प्लांट को फॉर्म करता है। अब हमारे पास next and most important topic आता है सीड डिस्पर्सल। सीड डिस्पर्सल इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है, हम इसे ईजिली पढ़ लेते हैं। हायर प्लांट में क्या होता है, ये सीड को प्रोड्यूस करके रिप्रोड्यूस करते हैं। ओके, जो सीड्स होते हैं ये Plants को स्प्रेड आउट करने में, एक न्यू प्लेसेस में ग्रो करने में, स्प्रेड आउट करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। और पेरेंट प्लांट जहाँ है उससे एक लॉन्ग डिस्टेंस, बहुत ही दूर में ये रिप्रोडक्शन भी हो सकता है। ओके, ये इंपॉर्टेंट है, यदि सीड डिस्पर्स नहीं होंगे तो एक large number of germinating seedlings जो है ये पेरेंट प्लांट के बहुत ही आमने सामने ग्रो हो जाएंगे।
ठीक है, यदि सीड एक जगह से दूसरी जगह थोड़ा दूर नहीं जाएंगे तो पेरेंट प्लांट के पास क्या होगा कि बहुत सारे सीड्स वहाँ जमे, जमा हो जाएंगे, फिर वो सब ग्रो करेंगे, ठीक है, सीडलिंग्स को फॉर्म करेंगे, तो ये सब दिक्कत आ सकती है। इसके कारण क्या होगा कि सीडलिंग्स और पेरेंट प्लांट के बीच में कंपटीशन हो जाएगा। और कंपटीशन किस चीज़ को लेकर के होगा, तो लाइट को पाने के लिए, सनलाइट जो होता है जिससे फूड प्रिपेयर किया जाता है उसको पाने के लिए कंपटीशन होगा, ठीक है। यदि ऐसा हुआ कि पेरेंट प्लांट को ही ज़्यादा जो अभी फल दे रहा है, ठीक है, उसे ही ज़्यादा नहीं मिला सनलाइट या फिर जो भी फूड ये सब है, तो वो मर सकता है। ये सब दिक्कतें आती है यदि डिस्पर्सन नहीं होगा तो, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि यदि सीड डिस्पर्स नहीं होगा तो क्या दिक्कत आ सकती है। ओके, जो कंपटीशन होता है ये लाइट को लेकर के हो सकता है, स्पेस को लेकर के हो सकता है, न्यूट्रिएंट्स और वाटर को लेकर के हो सकता है, कौन ज़्यादा वाटर लेगा, किससे ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स मिलेगा। और ये सब जो भी वाटर, न्यूट्रिएंट्स, लाइट और स्पेस है, ये सब Plants के ग्रोथ के लिए, Plants यदि जिंदा रहता है तो इन्हीं सभी चीज़ों के कारण तो जिंदा रहता है। इस चीज़ के बारे में हम लोगों ने CHAPTER-1 में ही पढ़ा है, Nutrition In Plants को उस चैप्टर में हम लोग इस चीज़ के बारे में पढ़ चुके हैं। तो ये एक आप बोल सकते हैं कि Plants को ग्रो करने के लिए, सर्वाइव करने के लिए ये एक बेसिक थिंग है, ठीक है, ये बेसिक है, बेस है Plants को ग्रो करने के लिए। सीड्स जो है ये बहुत सारे नंबर्स ऑफ वेज से डिस्पर्स होते हैं, ठीक है, ये नेचर, सीड के नेचर पर डिपेंड करता है। ये विंड के द्वारा भी कैरी किए जा सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह, ठीक है, वाटर और एनिमल्स के द्वारा भी कैरी किए जा सकते हैं। ओके, कुछ Plants जो है ये सीड को एक्सप्लोसिवली शूट आउट कर देते हैं। सीड डिस्पर्सल के अंदर सबसे पहला टॉपिक आता है डिस्पर्सल बाय विंड। सीड्स बहुत ही लाइट होते हैं, जो सीड्स बहुत ही लाइट होते हैं वे विंड के द्वारा, हवा के द्वारा एक न्यू प्लेस में कैरी कर लिए जाते हैं, दूसरे प्लेस में चले जाते हैं। ओके, जब उन्हें हवा जो है वो एक नए प्लेस में ले जाता है। ओके, ऑर्चिड के जो सीड्स होते हैं ये इतने फाइन होते हैं, एक डस्ट, डस्ट जो गर्दा होता है ना, उतने फाइन होते हैं ऑर्चिड के सीड। ओके, दूसरे में यदि देखा जाए तो जो मदार आग का सीड होता है उनके पास हेयरी ग्रोथ होता है, ओके, जो कि एक पैराशूट्स के, लिटिल पैराशूट्स के रूप में एक्ट करता है। और ये जो है पेरेंट प्लांट से बहुत ही ज़्यादा दूर चले जाते हैं, विंड के द्वारा ये पेरेंट प्लांट से बहुत ही ज़्यादा दूर चले जाते हैं। इस चीज़ को, ये जो आग का जो हेयरी ग्रोथ है, इस चीज़ को आप लोगों ने देखा ही होगा। ओके, एक स्टिक का जो सीड होता है, मैपल का जो सीड होता है और सनफ्लावर का जो फ्रूट होता है, ये भी विंड के द्वारा कैरी कर लिया जाता है, कि विंड के द्वारा कैरी किया जाता है। Next dispersal by water, fruits जो कि फ्लोट कर सकते हैं जैसे कि लोटस, वाटर लिली, ओके, कोकोनट पाल्म, ये सब वाटर के द्वारा ही कैरी किए जाते हैं, वाटर के द्वारा दूर तक ले ले जाए जाते हैं। ओके, कोकोनट जो है ये थाउजेंड ऑफ किलोमीटर्स तक ट्रैवल करता है सी से और मतलब सी से और ओशियन से ये थाउजेंड किलोमीटर्स तक ट्रैवल करता है, बहुत ही आगे आगे तक चला जाता है। ओके, यहाँ पर देखिए फ्रूट ऑफ कोकोनट, ये देखिए कितना ये बहुत दूर दूर तक जा सकता है। ओके, थाउजेंड ऑफ किलोमीटर्स तक। डिस्पर्सल बाय एनिमल, कुछ Plants के पास जूसी फ्रूट्स होते हैं जिसे एनिमल खाना पसंद करते हैं। जो एनिमल है ये पूरे फ्रूट को ईट करते हैं, पूरे फ्रूट को खाते हैं, लेकिन सिर्फ जूसी पार्ट ही डाइजेस्ट होता है। जो सीड है वो एनिमल डाइजेस्टिव सिस्टम के थ्रू पास हो जाता है। ओके, और वो जो है एक लैंड में डिपॉजिट हो जाते हैं जहाँ पर न्यू Plants फॉर्म होते हैं। ये जो लैंड है ये पेरेंट प्लांट से बहुत ही दूर भी हो सकता है, मतलब पेरेंट प्लांट से बहुत ज़्यादा दूर हो सकता है या फिर थोड़ा आगे ये हो सकता है। ओके, चेरी और एप्पल सीड्स जो है ये इसी तरह से डिस्पर्स किए जाते हैं। बर्ड्स भी कुछ फ्रूट को खाना पसंद करते हैं। ओके, वे जो है सीड्स को डिस्पर्स करने में हेल्प करते हैं दूसरे एरियाज में अपने ड्रॉपिंग्स के थ्रू। ओके, सीड्स जैसे कि ज़ैंथियम और यूरेना के पास स्पाइनी सीड्स होते हैं हुक के साथ। ये जो सीड्स है ये एनिमल्स के फर के साथ अटैच हो जाता है। ओके, और दूर दूर तक ये चला जाता है, मतलब फर में जब अटैच हो जाता है तो ये चिपक जाता है, एक तरह से अटैच हो जाता है। उसके बाद जो एनिमल जहाँ जाता है, बर्ड जहाँ जाते हैं वहाँ पर ये उनके साथ चला जाता है और कहीं ये ड्रॉप हो जाता है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास आता है dispersal by explosion of fruit. Dispersal जो है ये फ्रूट के एक्सप्लोजन से कैसे होता है, उन्होंने पढ़ा था ना सिर्फ डिस्पर्सल के लास्ट पैराग्राफ में जो था डिस्पर्सल बाय विंड से पहले कि सम कुछ प्लांट जो है ये विंड को शूट आउट कर देते हैं। ओके, कुछ Plants के पास फली होती है, मतलब कि पॉड्स होते हैं जो कि एक्सप्लोर हो जाते हैं, फट जाते हैं जब वो बहुत ही ज़्यादा पक जाते हैं। ठीक है, राइप हो जाने पे वो फट जाते हैं और सीड जो है उनके बाहर निकल जाता है। ठीक है, जो सीड्स है ये पेरेंट प्लांट से दूर दूर तक स्कैटर हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा दूर तक ये स्कैटर हो जाता है। जब ये जो प्रोसेस है ये वैसे कैसे कैसे Plants में देखा जाता है, जैसे कि कैस्टर, ओके, बेल्सम के Plants में सीड्स को देखा जाता है। ठीक है, पी के जो सीड्स होते हैं और बीन प्लांट के जो सीड्स होते हैं ये फॉर्म पॉड्स में ही फॉर्म होते हैं। ओके, जब सीड्स राइप होते हैं और पॉड ड्राई हो जाता है, सूख जाता है, तो जो पॉड है ये ब्रस्ट हो जाता है, ओपन हो जाता है, उसके जो उसके अंदर जो भी सीड्स है ये स्कैटर हो जाते हैं, फैल जाते हैं। यहाँ पर देखिए डिस्पर्सल बाय एनिमल में हम लोगों ने यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हुक्स, ये यूरेना के सीड्स है। ओके, स्पाइनी सीड्स है, हुक्स भी आप देख सकते हैं यूरेना के सीड में। और मैंने आपको फ्रूट ऑफ कोकोनट की इमेज के बारे में समझा दिया था।
अब balsam seed pods explode and shoot out the seeds. देखिए ये बाल्सम सीड पॉड्स है जो कि एक्सप्लोड कर चुके हैं और सीड्स को शूट आउट कर चुके हैं। ओके, सीड डिस्पर्सल टॉपिक हमारा ख़त्म होता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था। इसके अंदर फोर टाइप्स ऑफ डिस्पर्सल होते हैं। पहला डिस्पर्सल बाय विंड, दूसरा डिस्पर्सल बाय वाटर, तीसरा dispersal by animal, dispersal by explosion of fruit. आप लोग स्टूडेंट्स, इसी के साथ हम लोगों का ये चैप्टर पूरा होता है। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे एजुकेशनल videos को लाता रहता हूँ। और स्टूडेंट्स, यदि आप इस चैप्टर के नोट्स चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। और स्टूडेंट्स, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thanks for watching.